सबसे पहले ये जानते हैं कि इस राशि परिवर्तन का महत्व क्या है, ये पूरा मामला क्या है। देखिए, सूर्य 16-17 नवंबर की मध्यरात्रि को वृश्चिक राशि में प्रवेश कर रहे हैं। 16 तारीख की रात में तकरीबन 12 बजे के बाद, यानी अंग्रेजी में 17 तारीख की शुरुआत हो जाएगी। इस समय सूर्य वृश्चिक राशि में प्रवेश कर रहे हैं। 16-17 की दरमियानी रात है ये। इस राशि में सूर्य की स्थिति बेहतर मानी जाती है, क्योंकि मोटे तौर से देखें तो पंद्रह नवंबर, 15 अक्टूबर से लेके तकरीबन 16 नवंबर तक सूर्य तुला राशि में विद्यमान थे और यहां पर सूर्य सबसे ज्यादा कमजोर होते हैं, बहुत ज्यादा वीक होते हैं। अब जो सूर्य का राशि परिवर्तन हो रहा है, इस राशि में सूर्य की स्थिति बेहतर मानी जाती है, काफी बेहतर मानते हैं इसको। सूर्य अब क्या होगा, तुला राशि में सबसे कमजोर स्थिति में थे सूर्य, अब सूर्य अपनी कमजोर स्थिति से बाहर आ जाएंगे, उतना निगेटिव प्रभाव आपके जीवन पर नहीं दिखाएंगे। लेकिन वृश्चिक राशि में पहले से शुक्र विद्यमान हैं, यानी शुक्र इस समय वृश्चिक राशि में बैठे हुए हैं और सूर्य वहां पहुंच जाएंगे तो होगा क्या, सूर्य और शुक्र दोनों एक साथ हो जाएंगे। सूर्य की स्थिति में निश्चित रूप से सुधार होगा और चूंकि सूर्य की स्थिति में सुधार होगा इसलिए हम सबके जीवन पर इसका गहरा असर पड़ेगा और हम सबके जीवन में कुछ न कुछ चीजें पहले की तुलना में ज्यादा बेहतर होंगी। पिछले एक महीने में जब सूर्य बहुत कमजोर स्थिति में थे, अगर आप गौर करें तो पर्यावरण की बात हो, राजनीति की बात हो, लोगों के स्वास्थ्य की बात हो, इसमें तमाम तरह की दिक्कतें लोगों के सामने आ रही थी और हर व्यक्ति को कहीं ना कहीं इस समय में परेशानी हो रही थी। लेकिन अब सूर्य की स्थिति में निश्चित रूप से सुधार हो रहा है और इसका प्रभाव लगभग एक महीने तक हम सबके जीवन पर, देश दुनिया पर बना रहेगा और इसका प्रभाव दिखाई देगा। अब इसका प्रभाव होगा कैसा, किस राशि पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा उसको भी समझेंगे, लेकिन उसके पहले यह समझें कि देश और दुनिया पर सूर्य के राशि परिवर्तन का अगले एक महीने तक कैसा असर पड़ेगा, कैसा प्रभाव दिखाई देगा।
देखिए, जल और यातायात से संबंधित दुर्घटनाएँ घट सकती हैं। बाढ़ आ सकती है, पानी से दिक्कत हो सकती है, यातायात के जो साधन हैं जैसे ट्रेन है, परिवहन है, एरोप्लेन है, इससे संबंधित दुर्घटनाएँ भी इस समय घट सकती हैं। लोगों के करियर में तमाम समस्याएँ आएँगी। आप देखेंगे कि बहुत सारे लोगों के नौकरी में इस दौर में प्रॉब्लम आएगी। नौकरी छूटेगी या नौकरी में बदलाव करेंगे या नौकरी में विभागों में परिवर्तन होगा। बहुत सारी प्रॉब्लम आपको लोगों की नौकरी में, लोगों के करियर में इस समय दिखाई देंगी। रिश्तों में, खास तौर से वैवाहिक जीवन के मामले में लोगों के जीवन में समस्या हो सकती है। सूर्य और शुक्र का जो मिलन है ये वृश्चिक राशि में, ये शुक्र के लिए बहुत फेवरेबल नहीं होगा। और चूँकि शुक्र जो है वो पारिवारिक जीवन का मालिक होता है, पारिवारिक सुख का स्वामी होता है, तो सूर्य शुक्र के इस मिलन की वजह से आप देखेंगे कि लोगों के मैरिटल लाइफ में, लोगों के वैवाहिक जीवन में दिक्कतें दिखाई देंगी। ज्यादातर लोगों के प्रेम संबंधों में दिक्कतें होंगी और वैवाहिक जीवन में समस्या आती चली जाएगी। देश में आंतरिक समस्याएँ इस समय बढ़ सकती हैं। आपके देश में, हमारे देश में, भारतवर्ष में हो सकता है कि इंटरनली लोगों के बीच में गुस्सा बढ़े, लोगों के बीच में तनाव बढ़े और आंतरिक रूप से इस देश को अगले एक महीने तक अशांति का, उपद्रव का सामना करना पड़े। हालाँकि गवर्नमेंट इस पर कंट्रोल तो पा जाएगी, बृहस्पति धनु राशि में है, लेकिन बावजूद इसके देश में आंतरिक समस्याएँ इस दौर में बढ़ सकती हैं। राजनैतिक रूप से तमाम परिवर्तन इस एक महीने में दिखाई देंगे। पॉलिटिकली अगर हम देखें, राजनैतिक रूप से देखें, तो लोग अपनी पार्टियाँ बदलेंगे, नई पार्टियाँ पुराने में, पुरानी पार्टियाँ नए में, इस तरह के तमाम बदलाव होंगे। लोगों के आपसी जो गठबंधन है वो गठबंधन टूटेंगे और निश्चित रूप से इसकी वजह से राजनीति में बड़े सारे परिवर्तन दिखाई देंगे। ये जो जल की राशि है, कर्क, वृश्चिक और मीन, तीन जल की राशियाँ हैं। ये राशियाँ बेसिकली स्त्रियों की राशियाँ हैं और वृश्चिक राशि में सूर्य के प्रवेश करने से महिलाओं के लिए थोड़ी दिक्कत हो सकती है। खास तौर से जो उच्च पदों पर बैठी हुई महिलाएँ हैं उनके लिए इस समय सेहत की समस्याएँ और जीवन में करियर की समस्याएँ एकदम से बढ़ सकती हैं। तो महिलाओं को अपने स्वास्थ्य का और अपने करियर का ध्यान देना पड़ेगा।
इस समय जो सूर्य और शनि का एक्सिस बन गया है, सूर्य शनि के निकट पहुंच चुके हैं और शनि के साथ केतु विद्यमान है, सूर्य के साथ शुक्र विद्यमान है। इस कॉम्बिनेशन की वजह से आप देखेंगे कि देश की किसी बड़ी हस्ती का निधन इस एक महीने में हो सकता है, यानी किसी प्रिय का, किसी हमारे नजदीकी व्यक्ति का विछोह, दूरियां हमें सहनी पड़ सकती हैं। इस तरह की संभावना कुंडली में जरूर बनती है।